अगर आपके भी तांबे के बर्तनों के अंदर हरे रंग की काई जमा हो गई है तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल है। Hello friends, Ashu's cooking magic से मैं आशु आप सबका स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आप लोग को बताऊंगी कि तांबे के बर्तनों के अंदर जो हरे रंग की काई जमा हो जाती है उसको साफ़ करने का बहुत ही आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि बिना किसी मेहनत के, बिना किसी झंझट के, बिल्कुल घरेलू सामान के साथ आप अपने तांबे के बर्तनों की हरे रंग की काई को हटा सकते हैं और बिल्कुल नए जैसा चमका सकते हैं। तो वीडियो आप लोग पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए देखते हैं तांबे के बर्तनों से हरे रंग की काई को कैसे हटाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको तांबे का लोटा दिखाती हूँ। आप सोच रहे होंगे ये बिल्कुल बाज़ार से नया नया लेके आई होंगी, ये वही लोटा है। जी नहीं, ये 30 से 40 साल पुराना लोटा है, याद भी नहीं है ये कितना पुराना है। पहले ये कुछ ऐसा लगता था। लोटे में हम लोग पूजा करते समय कलावा बांधते हैं ना, तो वहाँ पे भी देखिए हरे रंग की काई जमा हो जाती है। और इस लोटे के अंदर तो इतनी मोटी लेयर है ना काई की कि इसको साफ़ करना तो बहुत ही मुश्किल था। ये देखिए, ध्यान से देख लीजिए, खूब गौर से देख लीजिए लोटा कितना गंदा है और इसको हम साफ़ करेंगे बहुत ही आसान तरीके से। पूरे यूट्यूब पे आपको ये तरीका कहीं नहीं देखने को मिलेगा। तो चलिए इस लोटे को हम साफ़ करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बोल में पानी ले लेंगे, एक से डेढ़ कप या दो कप पानी आप देख लीजिए, पानी की मात्रा को ध्यान दीजिएगा। और इसमें अब हम डालेंगे नमक दो तीन चम्मच भर के और वाइट विनेगर। ये सबके घर में होता है, बहुत आसानी से मिल जाता है दुकान पे। जो चाउमीन नूडल्स खाने में हम यूज़ करते हैं ये वही वाला विनेगर है। जितना हमने पानी लिया सेम मात्रा में हम विनेगर लेंगे। तो पानी और विनेगर की मात्रा बराबर रखिएगा। और नींबू का रस, एक नींबू का रस पूरा निचोड़ के डाल देंगे, जिससे कि ये पानी का जो जो जादुई पानी बनेगा ना, इसका इफ़ेक्ट और अच्छा आए। तो ये देखिए हमने इसमें नींबू निचोड़ दिया है। जो तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ ना, पूरे यूट्यूब पे आपको ये तरीका कहीं नहीं मिलने वाला है। और ये इतना इफ़ेक्टिव है ना कि जब आप इसको ट्राई करेंगे ना, आप कमेंट किए बगैर तो रह ही नहीं पाएंगे मुझे। नमक को हम अच्छे से पानी में घोल देंगे और ये जादुई पानी हमारा बनके तैयार हो जाएगा। तो चलिए अब हम लोटे को लेके आते हैं और इसमें हम डुबाते हैं। जैसे ही इस जादुई पानी के संपर्क में लोटा आएगा, आप देखिएगा, अंदर से देखिए, देखिए तुरंत इसका कलर चेंज होने लग गया है। देखा आपने? और ऊपर से भी इसका कलर चेंज हो रहा है। ये देखिए छोटे छोटे से स्पॉट्स आ रहे हैं, उसको मैं हाथ से ही रब कर रही हूँ, सिर्फ अपनी उंगलियों से, तो इसका कलर चेंज हो रहा है। हो रहा है ना? बहुत इफ़ेक्टिव रिजल्ट है फ्रेंड्स। मैं अपने प्यारे से यूट्यूब परिवार के लिए वही वीडियो लेके आती हूँ जिससे कि आप लोगों की लाइफ थोड़ी इजी हो, और ये मेरा ट्राइड एंड टेस्टेड होता है, बिल्कुल भी फेक वीडियो नहीं है। अब हम क्या करेंगे कि जो नींबू का छिलका था उसको इसके ऊपर रब करेंगे, जिससे कि जो ये गंदगी है वो फूल जाए। ठीक है, तो इस तरह से आप रगड़ दीजिए।
जहाँ पे कलावा बंधा हुआ था ना, वहाँ पे हरे हरे रंग की काई थी, वहाँ पे भी हम नींबू के छिलके से इसको रब कर दे रहे हैं। तो दोस्तों, जो लोग पहली बार मेरे इस चैनल पे आए हैं तो उन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना आपके लिए बिल्कुल फ्री है, कुछ भी पैसे नहीं लगने, लेकिन मेरे लिए बहुत मायने रखता है, तो सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए। नींबू के छिलके से हमने ऊपर अच्छे से रगड़ दिया है, तो ऊपर का लोटे का कलर आप देख सकते हैं चेंज हो चुका है। अब जो ये जादुई पानी है ना, इसको हम इस लोटे में भर देंगे, क्योंकि जो अंदर की काई है ना, उसको हम रगड़ नहीं सकते हैं, घिस नहीं सकते हैं, और वो किसी भी केमिकल या पीताम्बरी से भी नहीं साफ़ होती है। ये जो जादुई पानी ना, इसी से साफ़ होगा। तो ऊपर देखिए लोटा हमारा साफ़ हो चुका है, चमक चुका है। बस जो बचा कुचा नींबू में जो जान बची है, नींबू के छिलके में, नींबू के छिलके की मैं पूरी जान ले लूँगी। इसके ऊपर ऐसे ऐसे रब कर दूँगी और रब करके अब हम इस लोटे को छोड़ देंगे लगभग तीन से चार घंटे के लिए। देखिए बर्तन कितना गंदा है ये आपको डिसाइड करना होगा, जितना गंदा होगा उस हिसाब से आप ये पानी लगा के उसको छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे मैं लगभग इसको चार घंटे के लिए छोड़ दूँगी, जिससे कि जो अंदर की काई है, जो गंदगी, वो अच्छे से कट जाए, साफ़ हो जाए। तो चार घंटे बाद देखिए लोटे का कलर कुछ ऐसा है। अब आप यही सोच रहे होंगे ना, अंदर की तो काई साफ़ नहीं हुई, ऊपर ये हरा हरा इन्होंने और कर दिया। <laughs> ये बहुत आसानी से हट जाएगा, ऐसे उंगली से हम इसको रब कर रहे हैं ना, तो देखिए साफ़ हो जा रहा है। और ये जो पानी का कलर है आप देख सकते हैं डार्क ग्रीन कलर का हो गया है। जो काई जमा जमा थी ना अंदर लोटे में, वो पानी का कलर आ गया। देखिए ध्यान से देखिए, ऐसा वीडियो आपने आज तक यूट्यूब पे कहीं नहीं देखा होगा। और इस पानी को आप इस बर्तन में ट्रांसफ़र कर दीजिए और पानी को फेंक दीजिए और लोटे को अंदर से देखिए कितना बढ़िया रिजल्ट आया है ना, जादुई रिजल्ट। तो फ्रेंड्स जल्दी करिए, आपके घर में जो तांबे की बॉटल रखी है पानी वाली, जो आपके घर में जग रखा है, लोटा रखा है, उसको आप इसी तरह से साफ़ करिए। अब कुछ नहीं करना है, हम लेंगे एक स्कॉच ब्राइट और बर्तन धोने वाला साबुन और उससे इसको रगड़ देंगे, चमका देंगे। तो फ्रेंड्स है ना बहुत जादुई इफेक्ट। तो इस जो हैक को है इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको 101% इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। चूँकि मैं वीडियो बना रही हूँ अपने प्यारे से यूट्यूब परिवार के लिए, तो थोड़ा तो मैं चमकाऊंगी ज़रूर। तो इस तरह की जो लोहे वाला जूना होता है ना, इससे अगर आप रगड़िए ना तांबे के बर्तन को तो बहुत अच्छी चमक आती है। अच्छे से मैंने साबुन लगा के चमका दिया है। अब इसको सादे से पानी से हम इसे धो देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लोटा कितना बढ़िया से साफ़ हो गया है। तो सेम इसी तरह से आप तांबे के सारे बर्तनों को साफ़ कर सकते हैं। यही जादुई मैजिकल पानी बनाइए। अब हम क्या करेंगे, कि आपको लोटे को दिखाएंगे। तो देखिए लोटा लग रहा है ना बिल्कुल नया जैसा। जी नहीं, ये नया नहीं, बहुत पुराना लोटा है। अब हम क्या करते हैं, जब भी किसी तांबे के बर्तन को धोते हैं ना तो उसको सबसे पहले सूती कपड़े से पोंछते हैं। बिल्कुल भी इस पे पानी की बूंद नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सुखा दीजिए इसका पानी। इससे क्या होगा, आपका तांबे का बर्तन कभी भी इस तरह से गंदा नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारा तांबे का लोटा बिल्कुल चकाचक चमक के नया जैसा हो गया है। तो आप लोग क्यों देर कर रहे हैं, जल्दी से अपने पूजा पाठ के सारे बर्तनों को इस मैजिकल पानी से धोइए, चमकाइए और खुश हो जाइए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये हैक का वीडियो आप लोग को ज़रूर यूज़फुल लगा होगा और अच्छा लगा होगा। तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे ज़रूर प्रेस करिएगा। और साथ ही में दोस्तों, अगर आप लोग इस हैक को ट्राई करते हैं तो उसके बाद अपना अनुभव, अपना फीडबैक मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर दीजिएगा। ये मेरे लिए बहुत मायने रखता है। मैं आप लोगों के सारे कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ, तो कमेंट ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए। सब्सक्राइब का बटन आपके लिए बिल्कुल फ्री है, लेकिन मेरे लिए बहुत मायने रखता है, बहुत कीमती है, तो सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए। इसी तरह अपना प्यार, अपना सहयोग ashus cooking magic के साथ बना के रखिएगा। हम फिर मिलेंगे इसी तरह के मज़ेदार से वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.